हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में और मैं हूँ आपका दोस्त हिमन्त दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं होममेड वाटर हिटर पानी गर्म करने के लिए दोस्तों ये देशी जुगाड है दोस्तों इस वीडियो में हम बनाएंगे दो नट बोल्ट की मतर से एक वाटर हिटर बनाएंगे और दूसरा दो ब्लेट से बनाएंगे तो देखते रहे हैं वीडियो को दोस्तों लास्ट तक कैसे बनाते हैं इसको तो हमें नट बोल्ट वाला जो वाटर हिटर है इसको बनान के लिए वायर और प्लक चाहिए तो इस नट बोल्ट में दोस्तों हमें इस तरह से इसको कनेक्शन करना है इस तरह से दोस्तों इसको आप वायर को लपेड दीजिए इस तरह से wire को अच्छी तरह से tight लपेड दीजिए और दूसरे wire को भी इस तरह से इसको अच्छी तरह से tight लपेडना है इसको lose विल्कुल भी नहीं रखना है इस तरह से दोनों wires हमने tight दोस्तों लपेड के रख लिए हैं अब इसको हमें इस सूखी लखडी के टुकड़े के अंदर हमने इसको ड्रिल करके रख लिया है आप किसी भी पेजकस हो गयरा की मतर से इसको सुराख करके आप इसको डाल सकते हैं इस तरह से इसको आपने पूरी दर से टाइट करस देना है इस तरह से दोस्तों इसको टाइट आप कस देंगे और ये दोस्तों हमारा अंदर तक नहीं जा पा रहा है तो इसको हम ऐसे ही रख देंगे लेकिन हमने इसको तोड़ा टाइट कर दिया है ताकि ये आपस में शौट ना हो और इस तरह से ये बिल्कुल तयार है आप इसको सीधे पानी के बाल्टी में ये मग में डाल सकते हैं ये हमारा वाटर हीटर दोस्तों तयार है अब हम इस छोटे से मग में पानी लेंगे और इसको टेस्ट करके देखेंगे इसको दोस्तों इस वाटर हीटर को हमने सीधे पानी पे डाल देना है और इसके प्लक को पावर देना है सीधे AC 220 वॉल्ट का जो सॉकेट हमारे घर में जो रहता है उसी से इसको पावर देना है दोस्तो इसको गरं करते हैं वक्त आपको पानी को बिल्कूल हाथ नहीं लगाना है क्योंकि इसमें करंट आएगा तो ये देखते हैं दोस्तो हमने इसको पानी में लगा दिया आप इसका स्वीच हम आउन करने जा रहे हैं इसका स्विच दोस्तो हमने अन कर दिया है और आप इसको देख सकते हैं इसमें हलके हलके से बुलबुले निकलना स्टार्ट हो चुके हैं पानी में बबलना स्टार्ट हो गया है पानी उबलने लगा है तो इस तरह से दोस्तो आप होममेड वाटर हीटर को बना सकते हैं बहु तन है उसको बिलकुल भी हाथ नहीं लगाना है जब यह गर्म हो रहा हो क्योंकि इसमें क्रेंट रहे तो आपको यह सावधानी से इसको करना है है तो इस तरह से दोस्तों आप यह हूं मेड वाटर हीटर बना सकते हैं अब कुना कि इसमे दोस्तों आपको बस अपनी शुरुक्षा का ध्यां रखना है पानी वबालते वक्त भीकिल भी इसको फिर्ण नहीं लगाना है यह आपट का दोस्तो थे गशलंत पानी वालने के लिए आप तो बाजार में सस्ते इमर्शन राड मिलते हैं दोस्तों आप इसको यूज कर सकते हैं इसमें थोड़ा खतरा है दोस्तों इसको अगर आप साउधानी से नहीं करेंगे तो इसमें करेंट लगने का खतरा बिल्कुल रहता है तो आप इसको लगातारी यूज करने के लिए नहीं तो दोस्तों आप immersion rod रख सकते हैं वो बिल्कुल सुरक्षित रहता है वो सस्ता भी रहता है तो ये देखिए दोस्तों इसको हमने बंद कर दिया है और ये पानी इसका काफी उबल गया इसमें से ये देख सकते हैं आप इसमें भाब भी निकल रहा है तो ये है हमारा एक home rate दैयार करना एक कः दस्तरा से आप दो बलेट ले सकते हैं और पतला जो लकडी कर तो कड़नेकृद सको लेना दोश्तों सुखा हुआ लगडी लेना है गीली लकडी से ये दोस्तों नहीं बनेगा आयो सुखी लकडी होनी चाहिए और इस थरह से आप है समें में की बलेड को लगा देंगे कुछ दूरी पर इस तरह से दोस्तों लगा देना है और दूसरी साइड से भी दोस्तों आप इसमें इस तरह से लगा सकते हैं ब्लेड को ताकि ये दोनों आपस में शॉर्ट ना हो आप जैसा भी चाहें दोस्तों आप इसको लगा सकते हैं बस ध्यान इस बा दोस्तों, वायर को आची तरह से टाइट इस पे लपेड देंगे, एक एक बेट पे, फिर ये हमारा WATER हीटर तयार हो जाएगा, इस तरह से आपको लपेड देना, अची तरह से, तो ये देखे दोस्तों, हमारा ये WATER हीटर भी तयार हो गया, अब इसको हम पानी में डालेंग पानी में दोस्तों यह अच्छी तरह से डूबना चाहिए यह देखिए दोस्तों यह पानी में अच्छी तरह से डूबना चाहिए इसको आप जैसा भी करें इसको पानी में अच्छी तरह से डूबो के रखने हम यहां पर यह प्लायर की मदद से इसको दोस्तों ंगे इसकेष्वायर को पाउर्स दे दिया है और ये देखिए जैसे हमने पाउर्स दिया ये पानी उपलने लगा है ये लगे हैं अन столько देखिए भॉबल आपको दिखाई देने लगे इसको देख सकते हैं तो इसमें भी कि दोस्तों आपको यह सावधानी रखना है कि पानी को बालतेवक्त बरतन को बिल्कुल भी हाथ नई लगाना है इसमें भी क्रेंट आईगा तो यह कि दोस्तों आप इस तरह से इसको आजमा सकते हैं लेकिन सावधानी से leaf अ does में का जो पानि है वो उबलने लगा है बौबल से सकी आ रहे हैं इसका पाणी दोस्तों काफी तेजी से गरम होने लगा है और इसके आप बबल्स भी देख सकते हैं मुआ दोस्तों यह होम मेट प्रोजेक्ट आप घर पर ट्राइ कर सकते हैं लेकिन स्ताउधानी से करें दोस्तों क्योंकि इसमें करेंट लगने का खत्र रहता है दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताईए वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आप तक सबसे पहली पहु